तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करने वाले Encorate Oral solution के बारे में। Encorate oral solution Sun Pharma industry limited द्वारा बनाया जाता है। इसमें Sodium Valproate 200 सौ कंटेंट है और इसकी मार्केट प्राइस एमआरपी लगभग एक सौ पच्चीस चालीस रुपये है। तो चलो इस वीडियो में जानते हैं Encorate Oral solution के यूजेस और सब कुछ। सबसे पहले जानते हैं Encorate Oral solution के यूजेस के बारे में। Encorate Oral solution का इस्तेमाल मिर्गी दौरे, माइग्रेन और बाइपोलर डिसऑर्डर के इलाज में किया जाता है। सबसे पहले जानेंगे मिर्गी दौरे के इलाज के बारे में। Encorate Oral solution एक एंटीकोआगुलेंट या एंटी एपिलेप्टिक दवा होता है, जो दौरे पैदा करने वाली नर्व इंपल्सेस को कम करके काम करती है। बार बार आने वाले दौरों को नियंत्रित करके ये आपके अत्यधिक आत्मविश्वास के साथ आपकी रोज़मर्रा की कामों को करने में आसान बनाता है। ये भ्रम, अनियंत्रित रूप से हिलने, झटके खाने जैसी मूवमेंट, जागरूकता की हानि, डर, एंजाइटी जैसे लक्षणों को कम करके आपकी मदद करता है। अब जानते हैं माइग्रेन से बचाव के बारे में। यह पूरी तरह से प्रमाणित प्रमाणित नहीं है कि Encorate Oral solution migraine की रोकथाम में मदद करता है। यह मस्तिष्क में तांत्रिक कोशिकाओं के असामान्य गतिविधियों को बदल सकता है। यह माइग्रेन से जुड़े मस्तिष्क के क्षेत्र में गतिविधियों को बढ़ा सकता है। बार बार होने वाले सिर दर्द को रोककर और कम करके ये आपकी रोज़मर्रा के कामों को करने में आपकी मदद करेगा। अब जानते हैं बाइपोलर डिसऑर्डर के बारे में। Encorate Oral solution आपके मस्तिष्क में तांत्रिक गतिविधियों के असामान्य संतुलन को वापस प्रस्थापित करने के लिए काम करता है। यह मूड में अत्यधिक बदलाव को रोकने में आपकी मदद कर सकता है और शांत रहने में आपकी मदद करता है। आपको उदासी कम बार महसूस हो सकती है। इस दवा को काम करने में कई सप्ताह लग सकते हैं और इस समय के दौरान आपको लो महसूस कर सकते हैं। यह संभावना है कि आप इस दवा को कम से कम छः महीने तक ले जाएंगे, लेकिन संभवतः अधिक समय तक, लंबे समय तक ले जाएंगे। बेहतर असर के लिए इसे नियमित रूप से लिया जाना चाहिए। अब जानते Encorate Oral solution का इस्तेमाल कैसे करें या डोसेस के बारे में। इस्तेमाल करने से पहले लेबल की जांच कर ले, इसे मापने वाले कप से मापे और फिर पिए। इस्तेमाल करने से पहले इसे अच्छी तरह से हिलाए। Encorate Oral solution को भोजन के साथ लेना सबसे बेहतर होता है। अब जानते हैं Encorate Oral solution किस प्रकार काम करता है। Encorate Oral solution एक एंटी एपिलेप्टिक दवा है। ये मस्तिष्क में नर्व सेल्स के असामान्य और अत्यधिक एक्टिविटी को कम करके और दौरों को नियंत्रित करता है। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।